यह किसी का फोन भी गिरा है हाँ पेयर किसी का फोन भी गिरा है आपका पेड़ को लेके गए ना पूरा रास्ता यहां पर दस गया है देख सकते हैं जय सुख्रीरो गुड़ए को जिसे सरी रहा से हैं जनका मिला और हनुमान मिला जाय स्रीराँ जाय स्रीराँ जाल दरो की जाओ तो आज चमोली गडवाल के मेलठा गाउ में होने वाला है हनुमान कौथिक बदाया जाय तो आज लंका मेला है और इस मेले को देखने करें लोग दूर-दूर से आते हैं सबसे पहने तो आज गाउमालों का काम ही रहता है मौनिंग में उट्टे ही जंगल जाना और इस चीड के पेड़ को लाना तो अभी एक जगह पहुँचे हैं और यहां पर होरा सबका जलपान तो पूरा गाउम मिलके इतना बड़ा पेड लेके आरे जंगल से देख सेते हैं अगे से पीक अप चल ली है पीछे पीछे लोग चल रहे हैं और पेड़ देख सेने कितना बड़ा भाई यह देख सकते हैं अगे खतरनाक बैंड लग गया है तो यहां में लोगों पर रिखाने हुए अबड़ा यह गया है टो यह बालत अगजना नारे फिस पीछे घटए जाए अख पोचे लोग भूणते दो यहां में लोगपरिवग कर देख लेख सेने रहां जालाए यहेँ पाचालवा! कर चांभर है नारे आरे खाया है आर आर आरे जाए इस पेड़ को लेकर चलेंगे अभी असोग वाटिका में और जिस पे चड़ेंगे हनुमान जी यनकी पांडाव चौक में चलें झाल개 शीला कर दो कर दो दो कर दो क्यो कर दो कर दो तो यह कुछ लेजाना उटो दादी जी गास से आ रहे हैं जल्दे जाओ लंकारी एग और यहां लंकारी यह वान की लंका यह जाए है इसको आज है इसको आज है हनमान जो है तो बाई उपर से लंका ला रहे हैं और मेरे साथ में बिर्जेश भाई देख सकते हैं तो इतनी फसल में चलने हम साइड साइड से वाई पैरों से दबाते हुए मत चलना भाई लेकिन इतने ही महनती और इतने ही ताकतवर यहां के लोग है और देख सकते हैं आसानी से ला रहे हैं जय स्रीरा तो कहीं लोगों के कमेंट देख रहा था कि अरजुन आप चमोली गडवाल में गए हैं तो वैसे भी चमोली गडवाल धरती का स्वर्ग माना जाता है और वहां का गाउं दिखाओ और वहां के घर दिखाओ तो सामने गौसाला देख सकते हैं अपने पूराने आकार में जा सकते हैं पूराना आकार देख सकते हैं बिल्कुल पाथर वाला डाल दार चट जो अपने पहाड़ों में होता है और बागी में गाउं आपको दिखाता हूं यहां से सामने कुछ घर है देख सकते हैं पाथर वाले यहने की पूराने डिजाइन के मकाल अब ऐसे जगा ऐसी सिटोचन में मोडने में दिखत होती है तो सीड़ी दार खेतों से ला रहे है और जो बागी से हैं उनको सब से ज़ाध होती क्ए अ कभी इसका गती बढ़ जाता है दाउन में तो यार कैसे कंट्रॉल करते हैं देख सकते हैं जो आगे हैं वह बाई साब कितने ठके हुए है कर सकति आ कर दो मार कर दो का कर दो याओ जो या कर दो जो सुलेवे कर दो दो जो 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 आपै जो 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 आपने है बच्छर जो जो नहा कर झा जो जो में जो जो स्रीटोब तो जैजैकार के साथ पूरा गाउं देख सकते बाई इस लंका को लेके जा रहे हैं पांडो चौक में तो अभी मैं पीछे से हूँ और जिस रास्ते से उस लंका को लेके गए उस पेड़ को लेके गए ना पूरा रास्ता यहां पर दस गया है देख सकते हैं कितना वेट होग दो सामने देख सकते हैं ना वाले है और यह चोज है सामने यहा? जहाँ पर पंडेऴरीतिय का आयोजन चले है इस टाइम पे और आप पहुंसने ही वाले है और दरसक देख सकते हैं मेलार्थियों को देख सकते हैं इस सेथन के तमाम दूर-दूर से लोग यहांपे आए हैं इस काथिक को देखने के लिए क्योंकि एक भव्यों आयोजन जो चलना भाई तो सामने पूरी पब्लिक आगी है मेलाये छोटे बच्चियों से लेकर बढ़न हनुमान कोथी को देखने के लिए और सभी लोग जय जय कार करते हुए निकलने अभी इस लंका को लेते हुए पांड़ो चौक में तो इस लंका और इस चीड के पेड़ के बारे में ना कुछ जानकारी नहीं है अगर थोड़ा बहुत भी जानकारे होती था तो मैं बत्र लाइक मैं लाइक करती जाप जिससे पूरे दुनिया में अपने उत्राखंड के कल्चर हर जगर देखें और इस कल्चर के बारे में जाने हो भी कि ऐसे नहीं कहते अपने उत्राखंड को दे भूमी उत्राखंड और यहां पभी मैं एक चीज देख रहा हूं आगे-ागे ज लगों के लिए जत blossomанич और लोगों को इंकि एज के यहां पीचे हैं और पीज में कोई डादा जी लगे है यहां है कि आ अपगें Предकुमा शारा इस उम्र में नवे अर्जुन की आखें बाई वो देख लेता है जिस पर टार्गेट कर लेता तो समझ लो तो ऐसे जगह ना कूत कूत के चलना पड़ता भाई हमें गर्बैक हम उत्राखन पहारी है क्योंकि ना बाई जो लोग सहरी होड़ा वो लोग चल ही नहीं पाएंगे उनको अनकमफट लगेगा ऐसे रास्तों में कैसे चलेंगे उपर से इतना बड़ा पेड़ जो लाना है और ब्लॉगिंग करना वी ऐसे रास्तों में कई लोग नहीं कर पाएंगे जो प्लेंस के लिए ठेट पहाड़ी बंदा चाहिए तो यह है चौक जहां पर चला है पांड़ उनृत्या और यहां पर दोल नगार लेकिया वाचारों तरफ से भुकर तो चौक है सामने और लंका लेके लोग अभी यहां पर पहुंचे हैं तो अब तो भाई पहुंचने वाले हैं और देख सकते हैं स्वागत के लिए फूल माला डोल नगारों से उनका स्वागत किया जाएगा जो जितने दूर से भाई इतने ऐसे सिच्वेशन में इस लंका को इस पांडो चौक तक पहुंचा रहे हैं तो चीड का जो पेड़ है वो तो पहुंचा दिया है पांडो चौक में अब यहां से स्टार्ट होता अपना लंका मेला तो अभी असोग वाटिका में तयारी चलेगी सारे फल यहां पर लगाएंगे वाटिका में फिर हनुमान जी जाएंगे और सारे पेड तोड़ तार के फिर चीड के पेड में चड़ेंगे बागी मेला बया काफी इंटरस्टिंग होने वाला है जिसके लिए आपको अगले व्लॉग का इंतजार करना पड़ेगा तो हनुमान जी आप जाने लगे है उस पेड में जिस पेड की खाल तक उतार दिया है लोगोंने और हनुमान जी बैया देख सकते हैं इस पेड में जाएंगे और उपर से जो फालिस्ट में बांदे हैं लोगोंने एक कपड़े में रखे हैं और वो निकाल के लाएंगे तो हनुमान जी बढ़ने लगे हैं आगे और इस मेले को देखने के लिए हजार उन लोग आए हैं तो बैया ये व्ल